हेलो एवरीवन, आपको स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा है, मैं साइड में हो रहा हूं, आप वीडियो को पॉज कर लो और कोशिश करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। ठीक है, तो आपने वीडियो पॉज की होगी, अपना आंसर आपके पास आ चुका होगा। अब मैं समझाता हूं इस क्वेश्चन में आखिरकार था क्या। अगर आपको ये क्वेश्चन सोल्व करना है तो आपको दो चीजों का पता होना चाहिए कि आखिरकार सेंट इन का मतलब क्या होता है और आखिरकार सेंट आउट का मतलब क्या होता है। ये दोनों की दोनों फ्रेजल वर्ब होती हैं। सेंड इन के दो मतलब निकलते हैं। सेंड इन का मतलब होता है, एक बात तो आप पोस्ट के द्वारा कहीं पर कुछ भेज रहे हैं, डाक के द्वारा आप कहीं पर कुछ भेज रहे हैं, उसके लिए सेंड इन यूज होता है। जैसे आप किसी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आप अपनी एप्लीकेशन भेज रहे हो, उसके लिए आप सेंड इन यूज करते हैं। सेंड इन का दूसरा मतलब होता है जब कोई भी गवर्नमेंट पुलिस को भेजती है किसी भी पर्टिकुलर प्रॉब्लम से जो है लड़ने के लिए, उनको सुलझाने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए समस्याओं को, तो भी आप सेंड इन का यूज करते हैं। सो दो मीनिंग निकल के आते हैं। सेंड इन डाक से कुछ भेजना आप कह सकते हैं, पोस्ट से कुछ भेजना, और सेकंड मतलब सेंड इन का निकल के आता है मेरे दोस्त, जब गवर्नमेंट पुलिस को भेजती है कुछ प्रॉब्लम्स को टैकल करना होता है, सुलझाना होता है, ठीक है, उन चीजों के लिए। अब बात करते हैं सर सेंट आउट का क्या मतलब होता है। सेंट आउट का मतलब होता है कोई सिग्नल भेजना, ठीक है, कोई लाइट भेजना, उससे रिलेट करता है सेंट आउट। अब सेंट आउट और सेंड इन दोनों का मीनिंग आपको पता चल गया। अब देखते हैं जरा इसकी एक्सप्लेनेशन जो मैंने आपके लिए लिख दी है। तो मैंने कहा ना सेंड इन, इसका मतलब आप पोस्ट करते हैं कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ठीक है, जैसे something such as letter applying for your job, उसका एग्जाम्पल आपको अच्छे से नजर आ रहा है। They will send in their ideas for saving money. फिर मैंने सेंड इन का मतलब बताया कि जब एक गवर्नमेंट जो है सेंड इन यूज करती है वर्ब, तो उसका मतलब है वो किसी ना किसी पुलिस को वहां भेज रही है क्या करने के लिए, टू डील विद प्रॉब्लम्स। आगे सुनिएगा। फिर मैंने कहा सेंड आउट का मतलब होता है डियर सिग्नल भेजना, साउंड भेजना, लाइट भेजना, मतलब आप उन चीजों को प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसके लिए यूज किया जाता है सेंड आउट। जैसे यहां पर एक एग्जांपल लिया, the crew did not send out any signal, crew ने कोई भी सिग्नल नहीं भेजा था। सो मीनिंग तो भेजा था, भेजा था हिंदी में दोनों का आता है, लेकिन दोनों के फंक्शन में फर्क है। इसी चीज को उठा के एग्जामिनर ने क्या किया था, सीजीएल मेंस में उठा के ये क्वेश्चन डाल दिया था। अब अगर आप इस क्वेश्चन को देखेंगे कि सर सेंट इन है, सेंट आउट है, ठीक है, और सेंट आउट है और सेंट इन है। अब मेरे दोस्त ध्यान से देखो, अगर चेयरमैन आप देखोगे तो सिंगुलर सब्जेक्ट है, अगर सिंगुलर होता तो सेंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्यों होती, तो ये दोनों ऑप्शन कट गए। अब बात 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 करें तो ये सेकंड फॉर्म है, ये सेकंड फॉर्म है, तो अब सेंट आउट यहां आएगा या सेंट इन आएगा, अब आप आराम से देख सकते हैं। जिक्र हो रहा है सिग्नल्स का, सो ऑब्वियसली बात है हमारा सेंट आउट यहां पर ऑप्शन सही हुआ, तो तीसरा ऑप्शन सही था। तो एक छोटी सी वीडियो जिसने आपकी बहुत नॉलेज बढ़ाई होगी, वोकैब और ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चन कर रहा था। ऐसी छोटे छोटे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की छोटी छोटी वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहूंगा और उनको अपलोड कराता रहूंगा, क्योंकि बैच में जब ये क्वेश्चन करा रहा होता हूं तो मुझे लगता है ये आपको भी शेयर कर देना चाहिए। सो छोटी छोटी वीडियोस के साथ हम मिलेंगे। आप जरा कमेंट में बताओ किन किन का सही था, ठीक है। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। खुश रहो और मैं उम्मीद करता हूं आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। जय हिंद।